पृथ्वी और हमारा सौरमंडल अपने आप में ही अजूबे हैं। पूरे ब्रह्मांड में अगर कहीं उन्नत सभ्यता है तो सिर्फ हमारे ग्रह पर ही है। इसलिए हमारी पृथ्वी अतुलनीय है। ये ग्रह हमारे लिए सिर्फ एक घर ही नहीं, बल्कि हमारे अस्तित्व की परिभाषा भी है। वैसे जब से अंतरिक्ष विज्ञान की शुरुआत हुई है, तब से हम हमारे ग्रह के आसपास मौजूद हर एक खगोलीय पिंडों को जानने का प्रयास कर रहे हैं और इन पिंडों में चाँद भी शामिल है। शायद ये ही वजह है कि पृथ्वी के बाद चाँद पर हमारी सबसे अधिक जिज्ञासा है। चाँद की बात जब भी आती है तो हमारे मन में शीतल और सफेद गोलाकार पिंड की तस्वीरें घूमने लगती हैं। बचपन से लेकर आज तक हमें चाँद के बारे में काफी कुछ बताया गया है और कहा जाता है कि पृथ्वी के पास सिर्फ एक चाँद मौजूद है। परंतु अगर मैं यह कहूँ कि पृथ्वी के पास एक से अधिक चाँद मौजूद हैं, तो क्या आप मेरे बातों पर यकीन करेंगे? जी हाँ, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। पृथ्वी के पास एक से अधिक चाँद के होने की संभावनाएँ हो सकती हैं और शायद आप लोगों ने इसके बारे में पहले कभी सुना भी नहीं होगा। तो चलिए क्यों न आज इसके बारे में कुछ बात कर लेते हैं और इस विषय को काफी बारीकी से समझते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार Kamo'oalewa नाम का एक उल्कापिंड पृथ्वी के पास मौजूद है, जो कि पृथ्वी के लिए एक दूसरे चाँद की तरह ही है, क्योंकि कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार ये उल्कापिंड हमारे चाँद से ही बना हुआ है। दरअसल बात यह है कि ये उल्कापिंड चाँद के जॉर्डानो ब्रूनो नाम के क्रेटर से बना हुआ है, जो कि बाद में चाँद से अलग होकर अब हमारे लिए एक mini moon बन चुका है। इसलिए ये हमारे लिए काफी जिज्ञासा से भरी हुई बात है। दोस्तों, एक खास बात ये भी है कि ये उल्का पिंड या यूं कहें कि ये mini moon हमारे पृथ्वी के कक्षा के साथ एक सीध में रहकर इसकी परिक्रमा कर रहा है। हालांकि आज भी इसके ओरिजिन को लेकर कई सारे वाद विवाद लगे रहते हैं, क्योंकि इसके अस्तित्व के बारे में अलग-अलग वैज्ञानिकों की अलग-अलग राय है। खैर, एक रिपोर्ट के अनुसार ये उल्का पिंड चाँद से टक्कर होने वाले एक स्पेस रॉक के कारण बना हुआ है। अधिक जानकारी के लिए बता दूँ कि ये स्पेस रॉक लगभग 1.6 किलोमीटर तक बड़ा था और इसके टक्कर से एक बहुत ही बड़ा क्रेटर चाँद पर बना था। वैसे एक बात ये भी है कि mini moon का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स चाँद के रिफ्लेक्टिव इंडेक्स के समान ही है, जिसका सीधा सा मतलब ये है कि ये mini moon चाँद का ही एक हिस्सा है। दोस्तों, आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि ये mini moon चाँद के ऊपर मौजूद एक बड़े से क्रेटर से ही बना हुआ है। अब जब हमने इस mini moon को ढूंढ ही लिया है तो वैज्ञानिकों को इसके बारे में और भी जानने की इच्छा हो रही है और शायद ये ही वजह है कि वैज्ञानिक आने वाले समय में इस उल्कापिंड के ऊपर कई शोध भी करने के लिए तैयार हो रहे हैं। विशेष सूत्रों के अनुसार 2025 तक चीन इस mini moon के ऊपर अपने पहले मिशन को अंजाम देने वाला है। अधिक जानकारी के लिए बता दूँ कि इस मिशन का नाम Tianwen-2 होने वाला है। वैसे इस मिशन का लक्ष्य काफी अनोखा है।
दोस्तों, इस मिशन के तहत वैज्ञानिक mini-मून से स्पेस रॉक को इकट्ठा करने वाले हैं और ये स्पेस सैंपल पृथ्वी पर 2.5 साल के बाद पहुंचने वाला है। वैसे एक बात ये भी है कि mini-मून से आने वाला ये सैंपल सभी वैज्ञानिकों के लिए अहम होने वाला है, क्योंकि इसका ओरिजिन सीधे तरीके से चाँद से जुड़ा हुआ है और चाँद से जुड़ी हर एक विषय हम इंसानों के लिए रोचक है। आप लोगों को इसके बारे में क्या लगता है, कमेंट करके ज़रूर ही बताइएगा। वैसे कुछ वैज्ञानिक ये भी कहते हैं कि mini-मून से सैंपल इकट्ठा करके पृथ्वी पर वापस लाना एक बहुत ही बड़ा काम है, क्योंकि इस मिशन के दौरान काफ़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। खैर, Kamo'oalewa की खोज साल 2016 में ही हुई है और इतने कम समय के अंदर इसके ऊपर बड़े मिशनों को अंजाम देना उतना भी आसान नहीं है। चलिए अब इस वीडियो में mini-मून के बारे में कुछ बेहद ही रोचक बातों को जान लेते हैं। आकार में ये mini-मून 30 से 60 मीटर तक चौड़ा है और हर 28 मिनट में ये अपने चारों तरफ घूमकर एक रोटेशन को कंप्लीट करता है, इसलिए ये एक काफ़ी तेजी से घूमने वाला उल्कापिंड भी है। वैसे यहाँ एक दिलचस्प बात ये भी है कि सूर्य के चारों तरफ ये पृथ्वी के भांति ही घूमता है और कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार इसकी कक्षा और पृथ्वी की कक्षा लगभग एक समान ही है। वैसे अधिक जानकारी के लिए आप लोगों को मैं बता दूं कि इस mini-मून से रिफ्लेक्ट होने वाली लाइट हूबहू चाँद से रिफ्लेक्ट होने वाली लाइट के समान है। माने लूनर मिशनों से इकट्ठा किए गए सैंपल से निकलने वाली लाइट की तीव्रता इस mini-मून से निकलने वाली लाइट के समान ही है। तो अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये mini-मून चाँद से कितना ज़्यादा मैच करता है। इसके अलावा इस mini-मून की कई सारे गुण हमारे चाँद से मेल खाते हैं। इस mini-मून के बारे में एक खास बात यह भी है कि वैज्ञानिक इसके ओरिजिन को लेकर काफ़ी ज़्यादा शोध कर रहे हैं। उनको ये जानना है कि आखिर कितने बड़े टक्कर के कारण इतने बड़े आकार का खंड चाँद से अलग होकर mini-मून का आकार लिया होगा, क्योंकि इसी से ही हमें इसके असल गुणों के बारे में पता चल पाएगा। Kamo'oalewa के बारे में हम लोगों ने कई सारे बातों को इस वीडियो के जरिए जाना है। वीडियो को लाइक जरूर करें। ब्रह्मांड से जुड़ी ऐसे ही रोचक तथ्यों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें Tech And Fact Universe को।